हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Rekha और Rekha the Indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? I hope बिल्कुल अच्छे। फ्रेंड्स, आज हम आपके लेके आए हैं दही के आलू। बनाने में बहुत ही आसान है और ये रेसिपी सभी को पसंद आने वाली है। तो फ्रेंड्स आइए दही के आलू बनाना स्टार्ट करते हैं। दही के आलू बनाने के लिए हमने लिए हैं यहाँ पे तीन बड़े साइज के आलू। अगर छोटे साइज के आलू हैं तो आप चार से पांच आलू ले सकते हैं। सबसे पहले हम आलू को छील लेंगे। आलू को हमने छील लिया है। आइए अब हम सब्जी के लिए आलू को कट कर लेते हैं। आप जैसा चाहें उस साइज में आलू को कट कर सकते हैं। देखिए मैंने बड़े साइज में आलू को कट किया है। देखिए हमने आलू को कट कर लिया है। अब हम आलू को कुकर में डाल देंगे। हमने लिया है कुकर और कुकर में हम डाल देंगे लगभग एक गिलास पानी। अब हम कट किए हुए आलू को भी कुकर में डाल देंगे। कुकर का ढक्कन लगा देंगे और लगभग एक सीटी आने तक हम इसको पका लेंगे। कुकर में सीटी आ चुकी है। गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और कुकर खुलने का वेट करेंगे। आलू बॉईल हो चुके हैं। आलू को अब हम कुकर से एक प्लेट में निकाल देंगे। आलू ओवर कुक ना हो इसलिए हमने आलू को कुकर से एक प्लेट में निकाल दिया है। अब हम आलू को साइड में रख देते हैं और फटाफट से दही वाले आलू की सब्जी बनाने की तैयारी कर लेते हैं। दही वाले आलू बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक कटोरी दही फेंट के रखा है। देखिए बिल्कुल एक सा दही हुआ हुआ है और ये दही हमने ज़्यादा खट्टा नहीं लिया है, दो दिन पुराना ही दही है। अगर आप ज़्यादा खट्टी सब्जी पसंद करते हैं तो तीन से चार दिन पुराना दही भी ले सकते हैं। हमने यहाँ पे एक मीडियम साइज की हरी मिर्च बारीक कट करके रखी है और लगभग एक इंच अदरक का टुकड़ा हमने कद्दूकस करके रखा है। एक बड़े साइज का प्याज हमने हैंडी चॉपर में चॉप करके रखा है। अगर आपके पास में हैंडी चॉपर नहीं है तो आप बारीक वाले कद्दूकस में से प्याज को कद्दूकस भी कर सकते हैं। दही के आलू को बनाने के लिए हमने जो मसाले यूज में लिए हैं वो सब मैंने आपके सामने रखे हैं। इसमें हमने लिया है नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग है, छोटा आधा चम्मच हल्दी पाउडर है, एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर है, एक बड़ा चम्मच हरा धनिया पाउडर है, आधा छोटा चम्मच जीरा है, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच काला नमक और एक चम्मच हमने लिया है कसूरी मेथी। आइए दही के आलू बनाना स्टार्ट करते हैं। दही के आलू बनाने के लिए हमने लिया है यहाँ पे एक स्टील की कढ़ाई और इसमें हम डाल देंगे लगभग दो बड़े चम्मच के आसपास मस्टर्ड ऑयल। ऑयल को गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म हो चुका है। देखिए ऑयल में से बहुत अच्छे से धुआं भी निकल रही है। गैस के फ्लेम को एकदम कम कर देंगे। सबसे पहले हम ऑयल में डाल देंगे हींग। यहाँ पे हमने ली है एक पिंच हींग। मैंने यहाँ पे एक पिंच हींग इसलिए ली है फ्रेंड्स क्योंकि ये हींग बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। एक पिंच हींग डालने के बाद अब हम डाल देंगे जीरा। जीरा पक चुका है। अब हम डाल देंगे अदरक, साथ ही हम डाल देंगे हरी मिर्च। अब हम डाल देंगे तैयार किया हुआ प्याज। प्याज को अच्छी तरह से पका लेंगे।
प्याज बहुत अच्छी तरह से पक चुका है। देखिए ऑयल भी रिलीज हो गया है और प्याज ने कलर भी चेंज कर लिया है। आइए अब हम मसाले डालना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डाल रहे हैं कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को हमने क्रश कर लिया है। अब हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग सफ़ेद नमक, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, काला नमक। सभी मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए लगभग एक मिनट के आसपास हमने मसालों को भी पका लिया है और ऑयल रिलीज हो चुका है। अब हम डाल देंगे दही। दही डालने के बाद हमें सब्जी को लगातार चलाते रहना है, नहीं तो हमारी जो दही है ये फट जाएगी। गैस के फ्लेम को हाई रखें ताकि दही फटे नहीं। देखिए दही के आलू के लिए कितनी बढ़िया हमारी करी बनके तैयार हुई है। कलर भी कितना बढ़िया आया है। अब हम आधा ग्लास के आसपास पानी लेंगे, इसको हम ग्रेवी में डाल देंगे, उबलने देंगे ताकि सब्जी में कच्चापन ना रहे। देखिए सब मसाले भी बहुत अच्छे से पक चुके हैं, दही भी बहुत अच्छे से पक चुकी है। अब हमने जो पानी डाला है उसको भी हम अच्छे से पका लेंगे। और आप यकीन मानिए खुशबू इतनी बढ़िया आ रही है। दही के आलू के लिए ग्रेवी हमारी रेडी है। अब हम डाल देंगे गरम मसाला। गरम मसाले को भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आपके पास में फ्रेश पुदीने की पत्ती है तो आप इसमें फ्रेश पुदीने की पत्ती भी काट के डाल सकते हैं। दही के आलू में फ्रेश पुदीने का बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अब हम बॉईल किए हुए आलू भी ग्रेवी में डाल देंगे। सभी आलू को डालने के बाद में एक बार ग्रेवी को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे ताकि आलू ग्रेवी में डिप हो जाएं। देखिए लुकिंग में कितनी बढ़िया हमारी सब्जी बनके तैयार हुई है। जितनी सुंदर दिख रही है उतनी टेस्टी भी है। अब हम दो मिनट के लिए इसी तरह से पकने देंगे ताकि आलू भी हमारे अंदर तक रसीज जाएं। लगभग दो तीन मिनट के आसपास हमने आलू को पका भी लिया है ग्रेवी के अंदर। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऑयल भी सब्जी में से रिलीज हो गया है और देखिए कितनी बढ़िया हमारी सब्जी बनके तैयार हुई है। आइए गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं और गर्मा गर्म दही के आलू की सब्जी को हम सर्व कर देते हैं। दही के आलू हमने सर्व कर दिए हैं। देखिए लुकिंग में कितने बढ़िया और कितने टेस्टी दिख रहे हैं। तो फ्रेंड्स रेसिपी को ट्राई करें, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें और हमें Instagram पे भी फॉलो करें। Thank you, thank you so much. Have a nice day.